सुक्देप जी महराज राजा पर्क्षित को अगनी कथा सुना रहे हैं दक्ष्य यक्ष्य के का बिधन्स हुआ है कैसे भगवान शिव ने दक्ष्य के यक्ष्य को बिधन्स करवाया और दक्ष्य को दण्द दिया सुक्देप जी महराज यह चाहते है कि कृष्य भगवान की लीला को सुनने से पहले राजा पर्क्षित का मन एकागर हो जाए उसमें जो ज्यान और वैरागी और भक्ति है भगवान कृष्य की लीला में उसको जानने के लिए वो एक प्रकासिय योग साधक बन जाए तो उसी क्रम में सुद्देप जी महराज कहते हैं कि राजन सिश्ति के आर्म में क्योंकि सिश्ति प्रले है JOSHै ये निर्णतर क्रम चलते रहता रात और दिन के समान में तो एक सिश्ति के आर्म में ब्रमा जी ने बहुत सारे जो प्रजापती होते हैं अर्था जो जैसे कोई एक अगर चेयर्मेन है तो सब चेयर्मेन होते हैं अब मैनेजर है तो डिप्टी मैनेजर होते हैं उनको जैसे काम सौंप दिया है तो ब्रह्मा जी ने अब सिष्ट के उत्पादन के लिए एक प्रजापती की उत्पत्ती की मांसी रूप से जिनका नाम था दक्ष प्रजापती और दक्ष प्रजापती की सोला कन्याई थी सोला कन्याई का नाम क्या था सद्धा मैत्री दया शांतिर तुष्टे ही पुष्टि क्रियोनति ही बुद्धिर मेधा तितिक्षा हरिंग मूर्ती रहो धर्मसिपत्न यहो प्रतिकाप्म गुप से मूर्ती रूप दिया गया धर्म का अब जहां धर्म है उसकी पहचान क्या है उस धर्म की पहचान वहां सद्धा हुनी आउशक है मैतरी दया शांती तुष्टी कातातपरी संतुष्टी पुष्टी अध्यातिक रूप से पुष्ट होना चाहिए ग्रियोन नती सिवाकारी में लगे रहना चाहिए बुद्धिर बुद्धिर तेक्ष्ण होनी चाहिए निर्मल होनी चाहिए तितिक्ष्या सहन सिलता होनी चाह कत्यात पर यह वहाँ पर सद्गुन होने चाहिए और मूर्ति यह धर्म की पहचान है जिसके भीतर यह गुण है वह वास्तों में धर्म के मार्ग में आगे को बढ़ रहा है लेकिन जो तीन कन्याय और थी तो जो चौद्मी कन्याय थी उसका विभा किया गया था स्वधा का विभा किया पित्र लोग के जो अधिश्चात देपता होते हैं सुधा का विभाग, स्वाहा का विभाग किया अगनिदेव से और जो सोल्मी कन्याती उसका विभाग जिसका नाम तर सती, सती का विभाग किया भगवाल शिप के साथ में सुको वाचो, पूरा विष्ष सज्जा, सत्री, समेता, परमर्शय हो, तथा मरगणा, सर्वे, सानुगा, मुनयोत, अगनया हो और इस प्रकार से दक्ष अपने राजी में निरंतर यग्य का आयोजिन करते रहते हैं और एक बार दक्ष ने एक विशिष्ट प्रकार का यग्योर किया, जिसमाने एक देटाओं को आमंतरित किया गया प्रम्मा भी है, विष्णु भी है, भगवान शिव भी है, शिव अगर कहीं तो यहां पर अप दक्ष कह रहा है कि मैंने अपने दामाद को भी आमंतरित किया क्योंकि दक्ष न अपनी जो सोर्वी करन्या थी उसका विवाभ, भगवान शिव से किया है, तो वो शिव में ए आए, राजा महराजा आए, और नियम क्या होता है, प्रक्रिया होती ना कि एक जैसे कोई एक नैतिक्ता है कि जो वहां का चेर्मेन होगा, तो चेर्मेन के अंदर प्रवेश होते ही, तो सब लोग उठते हैं उनको आदा देने के लिए, जैसे पूरे सभाभवान में दक्ष ने प्रवेश किया, तो सभी रिशी मुनी, देपता सभी उठे, लेकिन तीन लोग बैठे रहे, भगवान विश्नु और ब्रह्मा और भगवान शिव, अब धक्ष ने देखा कि सभी अपने अपने गद्धी से उठे हैं, लेकिन चलो विश्नु भगवान नहीं उठे, चल नहीं उठा, तो बड़ा क्रोदित हो गया हूँ, उसके हंका को बड़ी ठेस लग गई, तो भरी सभाब में उसने शिव का अपमान कर दिया, कहता है, आयंग तु लोग पारा नाम यशवनों निपत्रयाओ, ये अपने आपने लोगपाल सभी संसार का महन समस्ता है, और ये तो इसने तो जो जो लोगपाल इत्यादी है, उनके यश का इसने हनन कर दिया है, इस घमंडी ने सतुरु सुरे आचरण को लांचित किया है इता ही नहीं कहा, ये है निलज महादेव, लोग पालों की किर्टी को भी दूल में मिला रहा है, अपने आपको ये महादेव कहता है, लेकिन इसका काम क्या है, क्योंकि गुस्य में था लाल पिला हुआ था, और जो भी अपने भीतर का खुमार था, वो सब उसने उड़ेला और फिर कहें लगा, चिता भश्म, प्रेतस्तत्र अस्चि भूशन हो, शिवाप बेशो, हभीशो, मत्तो, मत्तह, जनम प्रीहो, समचान घाट की जो राख है उसको अपने सरी पर लबिटता है, और प्रेतों के बीच में रहता है, इसके गणे, नगना उस्ता में रहता है, गले में सर्कूं की माला रहती है, क्या है इसके पास में की जिससे ही अपने आपको महन समझ रहा है, शिवशांत बैठे रहे, उन्होंने कोई किसी प्रकार के प्रतिकार नहीं किया, जैसे कि उन्होंने सुना ही नहीं, इसे बीच में भगवान विश्नु ने जान लिया कि अब कुछ न कुछ अनत होने वाला है, तो भगवान विश्नु और ब्रह्मा जी चुप्चा वहां से किस अगलिए, कि अब ये सवाववान में बड़ा उत्पात होने वाला है, और हो आभी वही, दक्षी ने फिर कहा कि आज से मैं अपने यकी में इसको कोई भी भाग नही नहीं करूंगा, मेरा समझ इन से आसे तूट गया है, दक्ष चले गया उससे मैं लाल पिला होकर करके, भगवान शिक के साथ में उनके जो बाहन थे नंदी, बैल गरूप में वो भी थे, कुछ गल भी थे, उनको ये अपने भगवान का जो अत्मान किया है, वो उनको सहन नहीं हो पाया उनसे, उन्होंने एकदम से कहा कि ये दक्ष मूर्ख है, मूर्ख है ये, ये मनसी, ये मनसी कहलाने योगी नहीं है, इसका सिर कटेगा और परशु का सिर लगेगा, तब ये शालत हो पाएगा, विनम रहो पाएगा, लेकिन जो दक्ष के फेबर में थे, कुछ ब्रहमर थे, इत्यादी थे, रिशी थे, उन्होंने किया कि उन्होंने नंदी को और जो भगवान शिव के गण थे, उनको उनका अपमान और उनके साथ मार्पी डारम कर दी, तो दक्ष का जो यग्य है वो बढ़ा उल्टा सिदा हो पड़ा, मलब सभाववान में उथल पुथल मज गई, धीरे धीरे ये समाचार पहुंचा, उसके बाद में भगवान शिव अपने कैलास परवत पहुंच गए, जब कैलाश परवत पहुंचे तो, उन्होंने सती से कुछ भी नहीं कहा, लेकिन कुछ समय बार में सती ने देखा कि आकाश माद्ग से बहुत बिमान जा रहे हैं, दक्ष जहांपर दक्ष का भवन है, देपता भी हैं, उसमें रिशिमुनी भी हैं, तो सती ने कौतुहल बस अपने पती से पूछा, भगवान से पूछा कि ये विमान किसके हैं, कहा जा रहे हैं, तो भगवान ने कहा कि ये सब आपके पिताजी के सभाववन में जा रहे हैं, यगी का आयोजन किया है बहुत बड़ा, और उसी में ये समिलित होने के लिए जा रहे हैं, तो सती ने पूछा क्यों आपको नहीं बुलाया है मुझे नहीं बुलाया है उन्हों ने कहा हमें नहीं बुलाया है लेकिन सती ने कहा कि मेरी पिता है मेरी माता है वहाँ पर तो मैं वहाँ जाना चाहती हूँ तो मुझे आप भेज दीजिए भगवान ने कहा तुम्हारा वहाँ जाना वनिचित है कुछ अनर्स होने वाला है लगर तुम नहीं मानती हो ठीक है तुम जाओ और कुछ गणों को सती के साथ भीज करके उन्होंने भीवने आकाश मालगे से दक्ष के भवन में भेज दिया लेकिन जैसी दक्ष के भवन में पहुँचे तो वहां देखा कि सभी का इस्थान है सभी अपनी आसनों में विराजमान है देप्टा है निशी है राजा माराजा है लेकिन सती देखती है कि मेरे पती भगवान शिप के लिए जो आसन है वो है इनी यहां पर और दक्ष ने भी अपनी कन्या का कोई भी स्वागत नहीं किया भूमोर के चले गया किवल माने थुड़ा सा आलेंगें किया बहनों में किया लेकिन वो भी दक्ष से भैवी थी जग सती को यह ग्यात हो गया कि इन्होंने मेरे पती का अपमान किया है तो सती ने कहा कि मैं अब आज से इस देह को जो की दक्ष से उत्पन हुआ है इस देह को मैं आज से त्याग दूँगी क्योंकि जो देह का शंबनद जो जिस देह के मार्जम से जिसके पिताजी ने मेरे पत्री का अपमान किया है तो इस शरी करहना अब कोई भी आफशक नहीं है कोई अउचितनी मनता है कोई भी इसका प्रियोग नहीं है इसलिए मैं इसी सभाववन में दक्ष को ललकार के कहा कि मैं इसी सभाववन में आज मैं अपनी योगागनी से योगवल से मैं इस शरील को भस्म कर दूँगी और सती ने वही किया एगिस्तान में चुपचा बैड़ रही और शांत होकर के उन्होंने देखा कि सती का शरील भस्म हो चुका है हाहकार मज गया और कुछ समय के बाद में भगवान शिप को जब ये ग्याथ हुआ कि सती भस्म हो गई है तो भगवान शिप ने अपनी जटा से एक जटा तोड़ी और उसे धर्ती पर जैसे पढ़का तो उसमें से विशाल एक विशित्र पुरुष पत्ति हुई जिनका नाम था वीरवद्र जो उनके महान गण थे शिव गणु में उनके महान गण थे जिने सेनापटी भी कह सकते हैं वीरभद्र को भगवान है कहा कि तुम जाओ गणु के साथ में थोड़ा सा दक्षुपत दंड देया हो क्योंकि यह उसी के लिए उचित है वो बहुत अनुचित कारी कर रहा है वीरभद्र अब जब पहुंचे वहान सभाववन में तो उन्होंने क्या किया यग्जिभवन को उन्होंने तुर्फोर्द दिया और जिनकी मूचे थी उनकी मूचे उखार के रख दी जिनकी दाड़ी थी दाड़ी को किसी को आग लगा दी किसी को उखार के रख दिया जो हस और दक्ष का जो सिरह उसे काट करके उन्होंने यगी कुंड में डाल दिया भगवान विष्णु भी थे वहां पर ब्रह्मा जी भी थे वो चुप चाब उसे और खिस रहें उन्होंने कहा कि आप यह बहुत जादा कुछ अनत होने वाला है तो एक प्रकाश से बड़ा वहां गरबड़ी हो गई है तो कुछ जो देपता थे वो उन्होंने कहा कि अब यह यगी तो बिधन्स हो चुका हमें जाना चीए कैलाश बिना भगवान को मनाए वे यह यगी पूरा नहीं हो सकता है क्योंकि यगी का होना आउशक है तो सभी देपता मिल करके भगवान ब्रह्मा जी के पास में गये ब्रह्मा जी ने कहा कि हमें विश्टु भगवान को लेकर करके कैलाश परवत जाना चाहिए और हमें भगवान से प्रात्ना करनी चाहिए भगवान शिफ्ट से कि आप इस को संपन कराईए और दक्ष को जिवीद कीजिया और कैलाश परवत में जा करके उन्होंने भगवान की प्रात्ना की भगवान ने कहा कि क्यों आप आए मेरे पास में आप लोग मुझे तो पता ही नहीं है उन्होंने का पता तो आपको है बीना आपके पता कि विद्वन्स क तो मैंने थोड़ा साइक जैसा दिया हलका सा कि तुम नीचे गिर रहे हो तुम जिरा सावधान रहो और मेरा खिस्ति के प्रती कोई भी रोश नहीं है अब मैं दक्ष के सिर पर बक्रे का सिर लगाऊंगा और तुम जाओ और उस यगी को संपन करो क्योंकि अगर वो यगी स कि अधुरे हैं वह आगे की उन्नति नहीं कर पाएंगे तो वह भी आउशक है और इस प्रकार से दक्ष का जो यगी दक्ष का जो सिर है जो यगी की बेदी में डाल दिया गया था वो उस पर बक्रे का सिर लगा दिया और फिर यग दक्ष ने भगवांशिव से प्रात्ना की है भगवन यह मेरा बड़ा अपरात था कि जो मैंने आप से अनुचित वेभार किया और आपने मुझे बिनम्र कर दिया है बक्रे का सिर का तात्परी है कि अपने हंकार को बिनम्र कर देना और इस वकार से वो यग्य संपन्न हुआ अब यह जो वीचित्र कथा है यह वेदांत की सिक्षा से वेदांत का तात्परी है कि जहांकि सभी वेदूं का कल्मिनेशन है क्योंकि वेदान्त की शिक्षा को अगर सिदे बहुत सारे सादक अभी उसको बुद्धी से ग्रहन नहीं कर सकते हैं तो इसलिए वेद वियाजी ने इनको कथा के माध्यम से दिया है कि इसके माध्यम से कि वो वेदान्त की शिक्षा को खिर्दैंगम कर सके पहला तो जो है वह दक्ष दक्ष है इगो प्रिंसिपल मला इंडिविजुएलिटी कि मैं ब्यक्ति हूं जन्मने मनने वाला ब्यक्ति हूं और जब वह अपने आप इंडिविजुएलिटी में ले आता है वैयक्तितन सकाम कर में लिफ्ट जाता है वह दक्ष का यगी है ऊस दाख्श के एकि में सभी कि देपताउं कर आबहां किया गए उनको आसन दिया गया है लेकिन भगवान शिफ को नहीं दिया गए यानि कि वो संसार में गीविविम प्रकार के देविद्पताउं पूजा तो करता है केवल सकाम कर्म के लिए बहतिक्ता के लिए स्वर्व की प्राप्ति के लिए नश्वर्भूव की प्राप्ति के लिए लेकिन मुक्ष की प्राप्ति के लिए वो कोई भी प्रयत्न नहीं करता है यानि को शिप को इस्थान नहीं देता है शिप का मलब कि मै कौन हूं उसको जानने का प्रियत्ता नहीं करता है जब तक वो दक्ष के समान में सकाम कर्म के यग्यों में लिपते हैं इस प्रकार के जो भी रिक्ति कर्म करता है वो उसका यग्य है वो दक्ष के रूप में है कि कहने का तात्परी है कि जो कुछ भी किया जाता है वो केवाज अहंकारिक पूर्ति के लिए कि आत्पन की पूर्ति आत्पन को जानने के लिए देपता क्या करते हैं कामना पूर्ति करते हैं लेकिन जब कामना पूर्ति होती तो हजारों कामना औरों आ जाते हैं लेकिन शिव की पूजा करने पर वो कावनाई मिठ जाती है, परम्तित्ति हो जाती है, परम्षांति मिल जाती है, उसको व्यक्ति नहीं करता है, नमबर दो जो सती है, सती है संसारिक बुद्धी क्योंकि वो दक्षि से उत्पन हुई है, जो व्यक्ति अभी व्यक्तिक्ता में उलज sharks हूआ है इग उज्जायर में उलजह हूआ है या सकाम करूँ में उलजह हूआ है उसकी जो बुद्धि होगी वो किवल संसारी बुद्धि तक ही सिमित रहेगी ठीक है संसार बुद्धि संसार में अपने आपको maintain करने के लिए बहुत सारा काम करती है डिग्री ला सकती है बड़े-बड़े अनुसंद्धान कर सकती है अन्मेशन कर सकती है बहुत कर सकती है लेकिन ये बुद्धी आतमेग्यान प्राप्ति नहीं कर सकती है क्योंकि ये दक्ष की कन्या है क्योंकि दक्ष ये चाहता है या जो व्यक्ति क्या चाहत है उसके लिए तयार हूं है जो आप करने वह तयार है मैं तयार हूं है कि ऐसे बुद्धि कि प्रति डख्षरूपी जो जीवात मैं वो चाहता है कि आतमे अच्छा नहीं के वınız केल बहतीक्ता की उदय हो जाते हैं और उसका जो लक्ष है मैं कौन हूं की ओर हो जाता है मुक्ष प्राप्ति की ओर हो जाता है तो वो तारपरी है कि अब सती ने दक्ष के भवन में दक्ष का आमना सामना किया दक्ष से प्रस्व पूछ ली है कि मेरे पती का भाग कहा पर है आसन कहां पर है अ अब वह बुद्धी इतनी निर्मल होने लग जाती है में अहंकार एगो अरे सकाम कर्म करने वाले जीवात्मा अभी तक तो ने मुझको अनेक अनेक जन्मों तक भटका हुआ है इनी के कारण में अब मैं अपने आपकोई स्वयआ को भस्म कर दूंगी यानि कि वो बुद्धी में परीवध्तन हो जाता है कि यह तो इस जड़ीन में होजा का परीवध्तन या अन êtes जन्मों की जो प्रक्रिया में उन्प्रक्रिया के माध्यम से वह अने जब शरीर को छोड़ता है तो वो है सती का भस्म हो जाना हुआ शती का जो प्रञद क्या है कि आप मैं अहमता और ममता के पिर्तिक काम नहीं करूंगी बस जैसी सादग अपने भी तर ये प्रश्ण लियाता है कि मैं कौन हूँ वो एमाई तो वो फिर दक्ष की कन्या नहीं रह जाती है और शीमत भागवत में सती की वो कथा नहीं है क्योंकि और और जगह वो कथा है रामेन में भी है देई भागवत में है कि वो सती ने फिर उसके बार में हिमालय राज के यहां अपना उन्होंने मापारवती की रूप में उमा के रूप में जनम लिया था जिन्होंने आरम से ही ये प्रण कर लिया था कि मेरे पती केवल शिब होने चाहिए बड़ा प्रलोभन दिया उनको उन प्रण के माध्यम से या कहें कि योग मार्ग का पालन करने पर जो बुद्धी निरमल हो जाती है उसको अब संसार के भोग नहीं सकते हैं उसका एक प्रण हो गया है कि मुझे अब आत्मियान पाना है कहने का तार परिये कि अब जीवात्मा का विवाह परमात्मा से होना नि वह बहिर्भद् कितात पर यह परावै्रागी विर्द्ध की अवस्ट अलगा खोती ए उनमें जो अंतिम वैैरागी है उससे कहते हैं परावैरागी ऑर वीक के प्रतित्त वीवेक और वैरागी के माध्यम से दक्षका जो यग्यक वह बिद्धांस के जाता है दक्षका जो वो सामान व्यक्ति का चित्त है अंकर्स्यस माइंड है और जो अनेक प्रकार की भ्रांतियों से उल्जा पड़ा है कि अरे संसार के भोगी सब कुछ है काम में डूबे रहो लोग में डूबे रहो मोह में डूबे रहो इंसा में डूबे रहो आसक्ती में डूबे रहो इस प्र प्रतिकात्र ग्रूप है लेकिन दक्ष अर्थाद्वेरागि और विक के माध्यम से उस सभाववन को बिध्धन्स कर दिया आता है कि यगी को बदल दिया जाता है जो इस पकार की जो जो उसकी भीतर अभी मूली है कि इस अंसार के भोगु में ही सब कुछ सुक पड़ा हुआ है उसको वो चकना चूर कर देते हैं जैसे कि उन्होंने दक्ष के यगी को बिध्धन्स कर दिया हुगा भृगु देपता के उन्होंने क्या किया था मूचे उखार दे थी अब जब इस पकार के विवेक और वैरागी उत्पन होता है तो अब उसमें जो मूचूं का अतात पर यह कि अंकारिक डिस्टिक हों लब कपट अता कपट है चल है प्रपंचे है इस पकार की जो भावना है उन्हों वह उखार करके उन्होंने दुबारा से उनको लगाया यह निकी खाली मूचे उखार के फैंक दिया है जब दुबारा से जब आये भगवान शिब ने कहा कि इसको बक्रे का सिर लगाओ तो उन्होंने भड़ी को देपता की मूच्छों को भी लगा दिया तार पर यह कि वह बिनम्र हो गया है यह कपट है वहां निश्चलता आ जाती है यह चल है वहां चल हट जाता है निश्चलता हो जाती है यह प्रपंचे है तो वहां शान्ती हो जाती है भग देपता की उन्हो आप परिवर्टित हो करके वह जो आख दुबारा से उनको लगाई है वह आखे आप केवल क्या देखती है कि नाम और रूप के पीछे केवल उसी परमात्म को देखती हैं एक ओंडिती हो नास्ती धीरे धीरे आपकी जो चर्म चक्षु हैं वह उखर करकर के दिपी चक्षु म आजाते हैं और पूशा के दान भी उन्होंने उखार दिये थे दात का मलब की जो अध्यापिन मार्गी की और जो बढ़ रहे हैं या इस मार्ग को जो उपास इनका उड़ाता है वो भी दक्ष के यगई धन्सों होने पर वो भी दात तूट जाते हैं और उसके बले जो नए दात आते हैं वो दात हैं मुतिता का भाव मैतनी का भाव करुना का भाव शमा का भाव इस वकार से जो दात हैं वो निरतर मुतिता के भाव में रहते हैं यानि कि वो भगवत कृपा का अनुभव करते हैं तो प्रसंद होते हैं और शिव पूजा नहीं अगर होगी तो क्या होगा शिव को भागनिय नहीं दिया जाएगा यानि कि लक्ष अकर मोक्ष नहीं होगा तो इंद्रियाम अन्यंतित भटक नहीं लग जाती है इंद्रियां मन के अंडर में नहीं रहती हैं जैसे घोड़े के लगाम छुट गई है तो घोड़े अन्यत्त हो जाते हैं और इंद्रियों के हरे जिठते हमी ब्राड़ेयां हैं मन हो जाई पांच द्डूरीचा हूं शरीद के जिठते भी अंग्ये हैं उन एंग्डू के हिंदु धरम की अनुसार में बिभिन्प्रकार की अधि snart देब्ता और देब्ता वह भी क्या होते हैं वो भी मिस्गाइड लिवाख ले गमẫnते हैं जैसे कि दक्ष कि भवन में देवटा आये थे वही फिबने रहे थी को उसी के छी ऊंवारा प्रेकार रहे है क्योंकर में पर स्शिव का भाग नहीं दिया था शी अंतिम्क की वह हूं कि एको संसार एको सकाम कर्मे हैं सकाम कर्म जहां पर है तो वहाँ पर वो दक्ष का यगी है और इस सकाम कर्म को बिदंस करने का अतार पर यह कि आप अपने सकाम कर्मी की ओर बढ़ने लग गए हैं तो आके भीतर ही जो यगी है वो बिदंस हो जाता है तो आरभ में दक्ष को नाराज हो जाता है। तो उसको ये ग्यात हो जाता है कि अब ये हंकार विनम्र हो गया है वो जो इगो पहले फल फूल रहा था गर्विद हो रहा था अभिमान से फूल रहा था और वो विनम्र हो जाता है भगवान के श्रणाएं